हेलो एब्रीवन वेलकम और वेलकम बैक तो मैं चैनल फास्ट अपल थैंक यू सो मच गाइस पर यू लवली कॉमेंट्स थैंक यू तो चलिए शुरू करते हैं आज का पार्ट तो लास्ट पार्ट में हमने देखा था कि उई इंको लंजा के बारे में सब कुछ याद है और वो दोनों रात में एक रोमेंटिक टाइम गुजारे अब सुबा हो गई एस इसुवल लंजा ने इन से जग गया बट विइंग उसको एकदम रैप करके स्वया था इसलिए लंजा हील भी नहीं पा रहा था तो उसने डिसाइड की कि वो कुछ दिर और वेट करेगा अब ध दिरे दिरे टाइम बढ़ता जा रहा था सुरज के रौशनी उइंग के फेस में पढ़ रहा था लंजा उइंग के फेस को ही दिखा जा रहा था उसने उसकी आई लैशेज एंड चिक्स को टच की एंड सोच रहा था कि एक इंसान कितना ब्यूटिफुल हो सकता है एंड अम फिर से सो गया कुछ दिर और वेट करने के बाद लंजा सक्सेस्पुली महां से उठ गया एंड उसने उन दोनों के लिए बद प्रिपेर्ड की फिर उसने उइंग को कैरी करके बद टब पे लेके गया एंड दिन धिरे धिरे उसको वस करने लगा वो उइंग का वीक एंड बोड़ी देख रहा था एंड सोच रहा था कि वो कभी उइंग को उसके वज़े से फिर से सफर करने नहीं देगा वो खाना बनाना सीखेगा एंड उइंग के सारे फेवरेट डिश को वो बनाएगा अपने हातों से एंड उसको फिर से पैमपर करेगा हमेशा उसका ख्याल बड़ उसे अभी भी समझ नहीं आ रही थी कि वीइंग को सब कुछ यात कैसे है बड़ अभी वो इस पल को एगजय करना चाहता है बड़ कंप्लिट हो जाने के बाद लंजा अपने आपको ड्राय किया और वीइंग को भी और उसने अपने आपको ड्रेस्ट अप किया उसने वीइंग को ड्रेस्ट अप नहीं किया यूँकि वीइंग उर जाता तो उसने वीइंग को सिंप्ली ब्लैंकेट से ठग दिया ता क्योंकि उन दोनों का भी long trip करना है उसे अपने अपको strong मनाना है क्योंकि क्लावरेस लोटने के वक्त अगर कोई travel आए तो वो सब कुछ समाल सके क्योंकि उसे डर लग रहा था कि अगर फिर से wing कोई सफर करे तो अब घर के अंदर wing जाग गया वो आसपास देख रहा था बट लंजा तो वहापन नहीं था तो उसको बहुत ही empty लग रहा था उसने अपने face को pillow पे बरिट किया और सोच रहा था लंजा को क्यों हर रोज 5 बजे उटना होता है क्या वो एक दिन के लिए भी lazy नहीं हो सकता वो धीरे धीरे उटने की कोशिश किया उसका golden coat strong नहीं है बॉडी को heal होने में थोड़ा time लग रहा है अपने body के muscles के pain के लिए उसे अपने आपको old man लग रहा है उसने देखा table पे उसका clothes and demonic flute रखा हुआ है यह देखके उसने smile की दिन उसने अपने आपको dress up किया और लंजा को ढूंडने लगा उसे पता ही कि लंजा दूर नहीं जा रहा है लंजा को ऐसे देखके wing का हर्ड़ पैसे मेल्टी हो गया उसके आँको से खुशी की आसु आ रहे थी लंजा का flawless glowing skin जिसमें morning की sunlight पर रहा है और और भी glowing लग रहा है उसका बैटने की posture peaceful expression लंजा जैसे गौट की तरह लग रहा है उइंग को लग रहा था कि वो लंजा को अभी खीचे और उसको deep kiss करे ये सोचके ही उइंग के लिप में एक smile आ गई वो लंजा के पास गया और उसके पास ही बैट गया दुरों ने घंटों तक meditate की और एक दूसरे की presence enjoy कर रहा था silently फिर लंजा ने कहा तुमने ये कैसे किया वो इंग को पता है कि लंजा किस बार में बात कर रहा है वो इंग ने कहा मैं exactly sure नहीं हूँ लंजा तो शौकी हो गय वो इंग की तरह एक questioning look देकर देखता रहा वो इंग ने कहा मुझे पता है कि मैं क्या करना चाता हूँ बट में sure नहीं तक ये actually walk कर जाएगा ये वोलकर वो एक disbelief की तरह smile दे रहा था लंजा अब गुसा हो रहा था उसने कहा विंग तुम एक ऐसे deal करे जहां पर तुम sure नह नहीं विंग लंजा के गोत में पैट कया और अपने हाथों को लंजा के नेक में रैप कर लिया और कहा लंजा प्लीज गुसा मत हो ओनेसली बोलू तो मेरे पास all memories नहीं है वो ये बत साहिली कह रहा था लंजा अपनी emotions को control करते हुए कहा explain करो तब ही विंग ने कहा विल मैंने एक trick के बारे में सुना था जहाँ पे एक person conscious रहके अपने memory को lock कर सकता है ये बोलते हैं वो बहुत ही excited हो रहा था उसने कहा जैसे कि उसे एक box में बंद कर दो एंचावी को कहीं दूर फेक दो मैंने ये सालो से try किया था बट इसमें master नहीं हो पाया था लंजा के heartbeat जैसे रूप गया था ये सोचके कि उइंग ने फिर से अपने आपको रिक्स में डाल दिया था कुछ भी ना सोचके कुछ भी ना समझके उसने अपने आपको काम करने की कोशिश किया तकि उइंग अपने study को finish कर सके उइंग ने कहा इसलिए जब वो मेरी memory ले रही थी तब मैं जागा हुआ था क्योंकि तब लंजट चिला कर उठा तुम जागे हुए थे वो गुस्से में ख़रा हुआ एंड वूइंग को अपने गोच से नीचे फेक दिया उसने चिला कर कहा तुमने सुना था ना कि उसने क्या कहा था तुमने सुना था ना कि ये बहुत ही painful है क्यों वूइंग लंजट का वोइस बहुत ही break हो रहा था उसे पता नहीं कि उसे वूइंग को hit करना चाहिए या hug करना चाहिए वूइंग अपने अपको पीछे कर रहा था और उसने अपने face के समने दोने हाथ रग दी और कहने लगा मुझे करना पड़ा लंजट ये एक ही रास्ता था मेरी सारी good memory को save करने के लिए वूइंग बहुत ही दर रहा था अब लंजट अपने confusion and anger को control नहीं कर पा रहा था उसने उस tree को आधा कर दिया जिस tree के नीचे वो merited कर रहा था वूइंग explain करने की कोशिश किया उसने कहा मैंने good memory को lock कर दिया and उसको सिफ bad memory ही लेके जाने दिया मुझे अपने conscience में रहना था तकि मैं अपने memories को control कर सकूँ वर्णा मैं सब कुछ खो देता, मैं तुमें खो देता, हमें खो देता, मुझे माफ कर तो मैं नहीं चाहता था कि तुम मुझे गुस्सा हो जाओ को लंजा के रोफ से बड़िट कर रहा था क्योंकि वो लंजा को ऐसे अपने उपर डिजापाइं नहीं देख सकता लंजा ने कहा ओ माई वींग, माई प्रेशियस, तुमने अपने आपको क्यों रिक्स में डाला मेरे लिए लंजा वींग को कैड़ी करके घर के अंदर ले आया और उसके फॉरेट पे एक किस किया वींग लंजा की तरफ एक लविंगली गेस लेके देखा और कहा क्योंकि तुम मेरे लिए सब कुछ हो, मैं तुम्हारे बिना कुछ भी नहीं हो उसने लंजा को forcefully pulled किया अपने तरफ एक उसको किस करने लगा लंजा भी उसको किस करने लगा, वींग ने लंजा के साड़े कप्रे हटा दिया और देन उन तोनों का romantic time स्टार्ट हो गया romantic session चलते वागत लंजा ने वींग से पुछा वींग वींग ने कहा येस लंजा लंजा ने कहा be my soulmate in every lifetime guys मैं ये English मैं इसलिए बोल रहे हूँ क्योंकि ये line बहुत ही अच्छी है मैं इसको हिंदी में explain सायद नहीं कर पाती इसलिए मैंने इसे English में ही बोल दिया उन दोनोंने कुछ टाइम एक साथ गुजारी सबसे अलग सबसे दूर and then वो दोनों peacefully cloud recess चले गए लोटते वागत वींग लंजा को सब कुछ बता रहा था कि वो कैसे सब कुछ managed किया था जब वो वांग शन को छोड़के cloud recess आया था वो कैसे याँ मेंन्च चला गया था फिर जब उसने बताया कि जीयंग चैन ने उसको ठेट दिया था तब लंजा थोड़ा हस कर उठा क्योंकि वींग लंजा को छोड़के वहाँ पर चला गया था इसलिए जीयंग चैन उसे ठेट दी थी लंजा को यह सुनके बहुत ही अच्छा लगाता वो मनी मन में सोच रहाता कि नेक्स टाइम जब भी वो जियंग चैंग को देखेगा उसे थैंक्यू कहेगा जब वो अल्मोस्ट कुस में पहुँच गए थे वो दोनों बहुत ही शान्त हो गए थे उन दोनों के अंदर बहुत सरे थौर्स चल रहे थे इस लॉंग पिरियोट में उन दोनों के भी जो भी हुआ वो सब कुछ उन दोनों को याद आ रहा था उन दोनों ने बहुत सफर की थी वो दोनों अल्मोस्ट मर ही जाते ये सोच के उन दोनों का हर्ट ब्रेक हो रहा था वींग को खुछ से ज़्यादा लंजा के लिए डर लग रहा था लंजा को वींग के लिए डर लग रहा था लंजा चलते चलते रुख गया और कहा वींग वींग भी रुख गया और कहा येस लंजा लंजा ने वींग की तरफ कुछ देर देखा और कहा तुम्हें बैट मिमोरी सियाद नहीं बट बाकी सब को याद है वो सब तुम्हें भूलने नहीं देंगे इतने एजिली वींग ने डिपेड़ेट वोईस में कहा मुझे पता है लंजा पट इस ओके, इट विल बी ओके अट लिस जब तक मैं कर सकू एंज़ॉई तब तक मुझे एंज़ॉई करने तो इस हैपिनेस को लंजा प्लीज लंजा ने नोट किया एंड वींग को हग कर लिया वींग ने भी अपने आखे बंद कर ली एंड लंजा को हग कर लिया एंड फाइनली वो दोनों क्लावरेसस पहुँच गए एंड थैंक्फुली दो जूनियर्स के बारे में वींग को अभी भी याद है वो दोनों जूनियर्स अभी गार्ट दे रहे है वींग दोर के उन दोनों के पास गया एंड चिल लाया लान सिजूई, लान जिंगी वो दोनों ये साउंड सुन के तो जंप कर उटे वो दोन अपने तलवार को खोलने ही वाले थे फिर उन दोनों ने देखा एक crazy man उन दोनों के पास ही दोर के आ रहा है कुई इंग ने अपने अपको slow down नहीं किया and finally वो तीनों नीचे गिर गए जमिन पे उन दोनों के विश्वास ही नहीं हो रहा था उनका favorite teacher, friend and Sijui का पिता finally lot आया है उन दोनों ने देखा कि लंजा वहाँ पर ही ख़रा हुआ है वो दोनों quickly अपने tears को अपने sleep से पोचे and लंजा को बोग किया और कहा hang wang jun लंजा ने अपने हाथ को wing के west पे रखा और उसको अपने तरफ खीच लिया क्योंकि वो wing को किसी और के साथ share नहीं कर सकता wing को लंजा के ऐसे jealous face and positiveness देखके बहुत ही हसी आ रही थी jealousy वो भी इन बच्चों के उपर जिनको वो दोनों अपने बेटे मनते है wing ने अपने hit को लंजा के chest पे रखा और कहा I am all yours hang wang jun, don't worry और उनके सामने दोनों junior's blush कर रहे थे उन दोनों को पता नहीं कि ये strange situation में वो लोग क्या कहे सीजुई ने finally बोला hang wang jun, master वे, हम लग बहुत खुशी है कि आप लोग वापस आ गए उन दोनों के face में smile थी सीजुई ने कहा, अगर आप जेवो जुन को ढून रहे हैं, तो वो शायद library में है लंजा ने politely कहा, हम फिर लंजा wing को लेका जाने लगा वुइंग ने पीछे मूर के उन दोनों boys के दिरफ देखा एंड wing किया अपने टांग को दिखा है, ये देखके सीजुई न जींकी दोनों ही ब्लाश करने लगे वो दोनों library में पहुँचे, तब ही उन दोनों ने देखा कि जेवो जुन inquiry प्ले कर रहा है जेवो जुन हर दिन तीन वार inquiry प्ले करता था, लंजा के सोल को ढूनने के लिए बढ़ हर वार वो दिजापॉइंट हो जाते थे फिर उन्होंने ट्राइ की वीइंग को सोल के ढूनने के लिए या फिर किसी और सोल को जो कि उसके भाई के वारे में कुछ भी बता सके क्योंकि वीइंग एन लंजा दोनों ही बहुत टाइम से मिसिंग है जेवजुन ने बहुत धुनने की कोशिश की बट वो हर बार डिजापॉइंट हो जाते थे बट उनके दिले में अभी भी होप थी उनका दिल नहीं मान रहा था कि वो अपने भाई को कभी नहीं देख सकते ये देखके लंजा का हर्ट अपने भाई के लिए प्यार से भर गया था वो धीरे धीरे अपने भाई के पास जाने लगा जेवजुन को किसी की पैर की आवाज सुनाई दिया को बहुत ही गुस्सा आ रहा था कि इसने उसके प्राइबेट मॉमिन को डिस्टप किया उनके हर्ट जैसे फ्रोज हो गया था उनने कहा वांग जी उन्हें लग रहा था कि जैसे ये कोई ड्रीम है लंजा ने कहा भाई आपको देखके बहुत ही अच्छा लगा जेवजुन के हाथों से अपने बासुली नीचे गिर गया था वो दोर के लंजा के पास गये और उसको हग कर लिया टाइटली उनके आखों से आसु निकल रही थी लंजा ने भी उनको हग कर लिया जो उसने बचपन से कभी भी नहीं किया था कुछ टाइम के बाद वो दोनों अलग हुए फिर जेवजुन ने वियंग की तरफ देखा और स्माइल किया और कहा तुमने उसे धून निकाला बट कहां कैसे जेवजुन को एंसर चाहिए थी लंजा एन वियंग से वो दोनों जेवजुन को एक सोफे पे बीठा है उन दोनों को ड़ लग रहा तकि जेवजुन साथ नीचे गिर जाएंगे उन दोनों ने जेवजुन को सब कुछ बताया जेवजुन ये सब सुनके तो शौक ठी रह गए लंजा के ऐसे चेंज़ेस देखके जेवजून को बहुती प्राइड एंड जॉई फिल हो रहा था और वो स्माइल करने लगे सब कुछ बता देने के बाद लंजा एंड वेंग एक दूसरे के तरफ देखने लगे एंड एक स्मेक करने लगे क्योंकि आफकोर्स उन दोनों ने सब कुस्त जेवजून को बताया नहीं था उन दोनों के परसनल मेमोरीस के बारे में तो जेवजून को वो लोग बता ही नहीं सकते और बताना चाते भी नहीं फिल लंजा ने वीन के हातों को अपने हातों में पकर लिया बहुत घंटों से लंजा और जेवुचुन बाते कर रहे थे इसलिए बहुत टाइम के लिए वो उइंग को ना तो अपने बाहों में भर पाया था और ना वो दोनों close आ पाये थे जेवुचुन ने kindly कहा वांग जी, उइंग, थैंक यू कि आप दोनोंने मेरे साथ इस incredible story को share किया बट मैं अभी भी worried हूँ क्योंकि वो औरत अभी तक पकड़ा नहीं गया और वो continue innocent लोगों की memory still करेगा और मैं master way के लिए भी concerned हूँ उनके memories को लेकर और अदर्स उनके ये news सुनके क्या react करेंगे वो लेकर वींग ने smile की and proudly कहा जेवुजुन अपको लगता है कि मैं उसको without punishment जाने दूँगा लंजा वींग की तरफ एक shock, puzzle and confusion look लेकर दिखता रहा क्योंकि उसे भी नहीं पता इसके बारे में वींग ने smile की and कहा जब वो मेरे memory लेने वाली थी उससे पहले मैंने उसके उपर एक tracking तरिस्मा लगा दिया था मैंने इचाता कि वो उसको धून ले इससे पहले हमें उसको धूनना पड़ेगा फिर उसने अपने उंगली को घुमाया and then उनके सामने एक glowing रोशनी खरी हो गई तब वींग ने एक bunny smile लेके कहा सिप आप लोगों को इसको follow करना है तेन आप लोग उसे ढून सकते हैं उइंग ऐसे smile कर रहा था जैसे कि वो एक proud teacher हो लंजा को ये देखके बहुत भी proud feel हो रहा था उसे ये भी लग रहा था कि कोई भी उइंग से challenge में नहीं जिच सकता उसे लग रहा था कि वो अभी उइंग को जिंग्शी में लेकर जाए और उन दोनों का romantic session स्टार्ट करते लंजा उइंग के close आने लगा और उइंग भी वो ही करने लगा इन दोनों lovers को close देखकर जेवच उनको बहुत ही अच्छा feel हो रहा था उसे लग रहा था कि finally वांग जी ने अपने soulmate को ढूनी लिया और वो अभी happy है उन्होंने अपने बांसुरी को जमीन से उठाया और ख़रा हुआ और कहा मैं हमारे सबसे काबिल trackers को भेजता हूँ उसको पकरने के लिए तकि हम उसको punishment दे सके वींग तब ही लंजा बोलकर उठा नहीं जैसे कि वो command कर रहा हो and then उसने वींग को वेस्ट को tightly पकड़ लिया जेवजुन ने note किया क्योंकि उन्हें समझ आ गया कि लंजा क्या कहना चाता है वो वींग को protect करना चाता है जेवजुन ने कहा मैं समझ सकता हूँ तीन दिनों में एक banquet रखा जाएगा तुम दोनों के safety return के लिए एक celebration रखा जाएगा जेवजुन ने कहा हूँ बट मुझे नहीं रखता कि मैंने बहुत अच्छा जॉब किया है मैं nice था क्यों master हुई आपको मुझे एक किक मरना चाहिए था ये बोलके उन्होंने उइंग के कंदों पे एक punch किया चोटा सा एंड स्माइल करने लगा लंजा अल्मोस्ट ग्रोल कर उटा अपने भाई के उपर कि उसने उइंग को टच किया बट उसने अपने अपको control किया ये देखके उइंग ने गिगल की उसने लंजा को पकर लिया जेवोचुन लाइबरी से बाहर निकलने के वक्त उन दोनों के एक बार फिर से देख लिया और उनको बहुत ही शांती मिल रहा था मनी मन बहुत दिनों बात उन दोनों के एक साथ उन्होंने देखा है उइंग ने प्लेफुली कहा लंजा मुझे जल्दी से जिंख्शी ले चलो इससे पहले कि तुम अपना प्रामिस तोड़ दो लंजा कन्फ्यूस्ट हो गया और पूछा प्रामिस? उइंग लंजा की क्लोज आया अपने हाथों को उसके नेक में रैप कर लिया और कहा आज का दिन अल्मोस्ट खतम होने वाला है और तुमने मुझे प्रामिस की थी एवरी डे ये सुनके लंजा ने विंग को अपने बाहों में भर लिया और उसको केरी किया जिंख्शी तक और अपना प्रामिस फुल्फिल किया मोर देन वांस हेज तो कैसा लगा आज का पर्ट आज का पर्ट भी बहुत ही अच्छा था ना अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक, कमेंट, शेर जरूर कीज़ेगा और सब्सक्राइब कीज़ेगा मेरे चैनल को मिलते हैं एक्सपर्ट में तब तक के लिए टाटा टेक केस्टे से बाए